10.20 प्रॉब्लम आपके एनसीईआरटी की बुक में। इसमें आपको पहले पार्ट में एक सोप बबल दिया हुआ है, ठीक है, अ बबल ऑफ सोप SOLUTION। तो ये सोप की फिल्म है, ये ओ है, ये आई है और ये वाला पॉइंट सोप फिल्म के अंदर मैंने दिखाया है। तो हमें मालूम है कि जो आपकी, अगर मैं इस पॉइंट को एम बोलता हूँ तो एम पॉइंट का प्रेशर ओ पॉइंट के प्रेशर से two S by R amount से ज़्यादा होता है। इनर रेडियस और आउटर रेडियस में इसमें हम ज़्यादा डिफरेंस नहीं मान लेंगे क्योंकि इसमें दिया ही हुआ है क्वेश्चन में, एक ही रेडियस दिया हुआ है आपको 5 मिलीमीटर्स, और आपको आ, इसमें एक्सेस प्रेशर की वैल्यू पहले पार्ट में बतानी है, ठीक है। उसके बाद सेकंड पार्ट यहाँ से शुरू होता है, जिसको अलग से एक्सप्लिसिटली लिखा नहीं है कि ये बी पार्ट है, लेकिन वो दूसरा पार्ट, इसमें दो चीज़ें पूछी हुई हैं क्वेश्चन में। तो आपको एक्सेस प्रेशर फाइंड आउट करना है। एक्सेस प्रेशर का मतलब क्या है कि जो आपको मालूम है कि आई पॉइंट का प्रेशर बाहर वाला आउटसाइड वाले प्रेशर से कितना ज़्यादा होता है, तो उसका फॉर्मूला वेल नोन है फोर एस बाई are जो हम यूज़ करते हैं। तो सरफेस टेंशन आपको इसमें दी हुई है सोप SOLUTION की कि कितनी लेनी है आपको, ये वैल्यू यहाँ पे दे, दी हुई है आपको एस आई यूनिट्स में। तो एस की वैल्यू आपने सब्स्टिट्यूट की 4 और रेडियस की वैल्यू आपने इसको मिलीमीटर्स को मीटर्स में कन्वर्ट किया। तो ये जो चीज़ है, ये एक्स्ट्रा प्रेशर, अंदर वाला प्रेशर बाहर वाले प्रेशर से कितना ज़्यादा है, इसी को हम एक्सेस प्रेशर बोलते हैं। स्ट्रेट फॉरवर्ड हमारे पास आंसर आ जाएगा। अब सेकंड जो इसमें पार्ट है क्वेश्चन का, इसमें एयर बबल दिया हुआ है। Air bubble means it is not a soap bubble. Soap bubble is made from a soap film. Air bubble क्या है कि आसपास कोई लिक्विड है, जैसे कि वाटर हो सकता है फॉर एग्जांपल, और उसमें एयर ट्रैप्ड है। तो दिस इज एयर, और इसमें एक ही सरफेस है, इसके अंदर दो सरफेसेस हैं, एक ये एक ये। तो ये तो फिल्म का बबल है और यहाँ पे ये आपके पास एयर बबल है, यहाँ पे एयर मॉलिक्यूल्स अंदर ट्रैप्ड होंगे। अब लेकिन इसमें जो एयर बबल दिया है उसकी सेम डायमेंशन है, same dimension means radius is the same. और जो फिल्म यहाँ पर है, जो आउटर सरफेस है, ये वही सोप SOLUTION है, तो सरफेस टेंशन की वैल्यू इस एयर बबल के लिए भी उतनी आ जाएगी। और अगेन क्योंकि यहाँ पे <laughs> एक ही सरफेस है, because एक ही सरफेस है, तो अगर मैं इसके अंदर दो पॉइंट्स लेता हूँ, let us say I take a point here, suppose I take a point here, यहाँ पे मैं एक पॉइंट ले लेता हूँ, ये वाला पॉइंट को मैं आई और इस पॉइंट को मैं ओ मानता हूँ। तो अगर मैं P I minus P O इस केस में निकालता हूँ, इस केस में नहीं, P I minus P O, तो that is two S by R, right, क्योंकि एक सरफेस के अक्रॉस जो एक्सेस प्रेशर होता है वो हम इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं स्फेरिकल सरफेसेस के लिए। तो ये हम पहले से जानते हैं, तो उसको हम यूज़ करेंगे सेकंड पार्ट को करने के लिए। तो अब सेकंड पार्ट के ऊपर अगर हम चलें तो यहाँ पे जो आपका एयर बबल है वो 40 सेंटीमीटर्स डेप्थ के ऊपर दिया हुआ है।
और अगर हम इसके अंदर आई और ओ पॉइंट्स लें तो यहाँ पे हम आई पॉइंट लेंगे और यहाँ पे हम ओ पॉइंट लेंगे और P I minus P O instead of being four S by R, ये तो सोप बबल में था, अब हम यहाँ पे लेंगे this will be two S by R अगर हम इन पॉइंट्स को आई और ओ बोलते हैं। तो आई पॉइंट का जो प्रेशर है वो ओ पॉइंट के प्रेशर से, आउटसाइड प्रेशर से two S by R amount से ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन जो ओ पॉइंट है उस पर क्या प्रेशर है, अगर यहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर है पी जीरो, अब इसमें देखो पी जीरो और पी ओ में कंफ्यूज नहीं होना, ये पी ओ है और ये अब मैं पी जीरो लिख रहा हूँ, वो आप इसकी बनावट को आप अलग कर लीजिए। और अगर यहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर पी जीरो है तो यहाँ से अगर हम 40 सेंटीमीटर्स नीचे जाते हैं सोप फिल्म, सोप SOLUTION में, तो P zero plus rho G H, तो यहाँ पे जो प्रेशर है P zero plus rho G H where H is 40 centimetres, तो ये यहाँ पे एच की वैल्यू है यहाँ पर। तो अगर मैं इसमें एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो इस क्वेश्चन में दिया है वो वैल्यू यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करता हूँ और density of the soap, uh, solution मैं सब्स्टिट्यूट करता हूँ, जी की वैल्यू एस आई यूनिट्स में लेता हूँ और एच को भी मैं, uh, सेंटीमीटर्स की जगह मीटर्स में कन्वर्ट कर लेता हूँ, तो हमारे पास, uh, ये आंसर आ जाएगा, ये वैल्यूज आ जाएंगी, हम सब्स्टिट्यूट कर देंगे। पिछली प्रॉब्लम में हमने four S by R compute किया था तो वो ट्वेंटी पास्कल आया था, तो अगर हम two S by R use करते हैं इसमें, तो क्योंकि एस वही सरफेस टेंशन है जो लास्ट प्रॉब्लम में थी, रेडियस भी इसमें डायमेंशन वही दी हुई है, तो इसमें टू एस बाई are की वैल्यू टेन पास्कल हो जाएगी। ये सब एस आई में है। जब हम ये सारी वैल्यूज इसमें सब्स्टिट्यूट करते हैं और फाइनल आंसर निकालते हैं तो मेरे पास जो इनसाइड प्रेशर इसमें हमें निकालना है, इसमें हमें एक्सेस प्रेशर निकालना, एयर बबल के अंदर जो इनसाइड प्रेशर है वो हमें निकालना है, तो वो हम बड़े इजीली इस प्रॉब्लम में से फाइनल आंसर कंप्यूट कर सकते हैं जिसकी वैल्यू इतनी कुछ आ जाएगी। तो ये आप कैलकुलेट करके चेक कर सकते हैं।